सारी धार्मिकताओं से परे अपने कार्यों में दक्ष होना योग है। मोह माया के बंधनों से मुक्त होना योग है। दुख से दूर होना योग है। जी हाँ दोस्तों, आज 21 जून अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर हम चर्चा करेंगे जीवन को आसान बनाने वाले कुछ योग आसनों के ऊपर। दोस्तों, योग का ही नतीजा है कि 125 वर्ष की आयु में भी वाराणसी के स्वामी शिवानंद के चेहरे पर युवा जोश नज़र आता है। वे कहते हैं, योग मेरी दिनचर्या का अभिन्न अंग है। योग के ज़रिए ईश्वर से भी साक्षात्कार किया जा सकता है, क्योंकि योग, नियम और आसन मन को पवित्र एवं एकाग्र बनाते हैं। चलिए अब जानते हैं कुछ प्रमुख प्राणायाम और योग आसनों के बारे में, जिनके ज़रिए हम अंधकार से प्रकाश की ओर प्रवेश कर सकते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे सूर्य नमस्कार के बारे में। दोस्तों, सूर्य नमस्कार में कुल बारह आसन होते हैं। सूर्य नमस्कार करने से हमारी रचनात्मकता और अंतर्ज्ञान बढ़ता है, गुड हार्मोन्स का स्राव बढ़ता है। रोज करने से आप एक दिन में करीब 400 से अधिक कैलोरी बर्न कर सकते हैं। अब बात करते हैं अनुलोम विलोम की। अनुलोम का अर्थ होता है सीधा और विलोम का अर्थ होता है उल्टा। यहाँ सीधा का अर्थ है नाक का दाहिना छेद और उल्टा का अर्थ है नाक का बायां छेद। दोस्तों, अनुलोम विलोम करने से हार्ट की ब्लॉकेज खुल जाती है, हृदय बलवान होता है, तनाव चिंता कम होती है। पर ध्यान रहे, सांस की गति ऐसी होनी चाहिए कि स्वयं आपको भी ना सुनाई दे। और अंत में हम बात करेंगे कपाल भाती की। दोस्तों, इस प्राणायाम के निरंतर अभ्यास से किडनी स्टोन, शरीर के किसी भी जगह के स्टोन अथवा पथरी में लाभ होता है। गैस, कब्ज, एसिडिटी आदि में भी लाभ होता है। भारतीय सेना में मद्रास रेजिमेंट के जाबाज जवान लांस नायक Hanumanthappa को कौन नहीं जानता, जो सियाचिन में माइनस पैंतालीस डिग्री सेल्सियस में 25 फीट मोटी बर्फ़ की चादर के अंदर दबे होने के बावजूद छः दिन तक जिंदा रहे। दोस्तों, वो योग का ही कमाल था। उनके बारे में कहा जाता है कि वे नियमित तौर पर योग करते थे और अपने सैनिक दोस्तों को भी सिखाते थे। तो दोस्तों, अपनी दैनिक दिनचर्या में योग को ज़रूर अपनाएं, जिससे आपका मन स्वस्थ और काया निरोगी रह सके। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें।